जौरकन में साट चालिस नियोजनीती का मुद्धा खत्म होने का नाम नहीं ले रहा इसी कड़ी में जौरकन स्टेट स्टूडेंट्स यूरियन ने एक बार फिर राज में दो दिनों के बंद का आवान किया उस बंद का क्या कुछ असर हो रहा है इस इस पर देखते हैं खास रिपोर्ट जैसेस्यू की ओर से पुलाए गए बंद का सर राज में मिला जुला देखने को मिला जहां सुभा में कई जिलों से तस्वीरे सामने आई जहां बंद समर्थक सड़कों पर उत्रे दिखे वही राजधानी राज़ी की बात करें तो बंद के समर्थन में छात्र नीता देवीन द्रिनाथ महतों अपने समर्थकों के साथ खादगड़ा बस क्यांग पहुचे जहां उन्होंने बस और आटो संचालकों से समर्थन मांगते हुए दो दिनों तक बाहनों का परिचालन बंद रखने की अपिलिकी है जिसका घौसना अम लोग लगातार एक महिना पहले से रोज रोज सुचना पहुचा रहे हैं लिखीत रूप से आम लोग सारे बस इस्टेन हो बस आटो एसोसियसे नो बजार समितियों दुकांदार समितियों सभी को वालेटर मी दिया है प्रदर्शन कारियों का अरूप है कि राजे को बने 23 साल हो चुके हैं बावजूद इसके आज तक सरकार यहां के युवाओं के लिए नियोचन नीती भी नहीं बना सकी इस बन्द के असर की बात करें तो इसके कारण लंबी दूरी के वहनों का परिचालन पाधित रहा साथी ओटो और अन्य नीजी वहन भी आम धिनों की अपेक्षा में काफी कम संख्या में सड़ को पड़ देखें पतादे की प्रस्तावित लियोचन नीती के विरोध और सरकारी नौक्रियों में स्थानिय लोगों को शत प्रतिशत आरक्षन की मांग को लेकर ये बंध पुलाए गया है हलाकि प्रतर्शन कारियों के विरोध की आवास अपी सरकार तक पहुच पाई है या नहीं ये देखने वाली बात होगी समच्छार प्लस के लिए राची से अंकुर सिनहा की रिपोर्ट